आज हम सीखेंगे की Siemens S7-200 का प्रोग्राम कैसे अप्लोड अन्ड डाउनलोड करते हैं सॉफ्ट वे उपन होने के बाद हम सेट पी जी पी सी इंटरफेस को उपन करते हैं इंटरफेस में हम PC to PPI केबल का यूज करते हैं और प्रॉपटीज में जाकर केबल का कॉमपोर्ट सेलेक्ट करते हैं कमपोर्ट सेलेक्ट होने के बाद हम उकी कर देते हैं और इस विंडो को क्लोस कर देते हैं कमपोर्ट सेलेक्ट होने के बाद हम कम्यूनिकेशन टेस्ट करते हैं कम्यूनिकेशन विंडो उपन होने के बाद डाबल क्लिक टु रीफ्रेश पार डाबल क्लिक करते हैं कम्यूनिकेशन सक्सेस्पली होने के बाद हम इस विंडो को क्लोस कर देते हैं प्रोग्राम स्टेटिस बटन पर क्लिक करके प्रोग्राम का ओनलाइन स्टेटिस देख सकते हैं अब हम प्रोग्राम कैसे डाउनलोड करते हैं येसी इंगे सबसे पाले हम एक प्रोग्राम बनाते हैं प्रोग्राम बनाने के बाद हम कमपाईल बटन पर क्लिक करके प्रोग्राम को कमपाईल कर ले तेहें अगर प्रोग्राम में कोई एरर हैं तो इस विंडोर में एरर शो करता है अभी प्रोग्राम में कोई एरर नहीं है आप हम प्रोग्राम को टाउनलोड कर देते हैं तेहरे प्रोग्राम में एरर नहीं है आप हम कर दो अभी तेहरे घ्रस प्रुप झाल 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 झाल